एकदम ताजे ताजे अड़हुल का फूल, जिसको इंग्लिश में हिबिस्कस कहते हैं, उसका पानी कहा जाता है कि गंजे सर पे भी लगा दो तो बाल आ जाता है। तो गंजे सर पर बाल आने का दावा मैं नहीं करती हूँ फ्रेंड्स, लेकिन बालों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो रियली ख़त्म हो जाते हैं। एलोवेरा के साथ मिलाकर लगाने से अमेजिंग रिजल्ट होता है, ये ट्राइड एंड टेस्टेड है। तो फ्रेंड्स, ये पानी रियली बहुत यूज़फुल है, तो इसको लगा करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसको बनाने के लिए मैं आपको अपने गार्डन में लेके चलती हूँ। यहाँ पर एकदम ताज़े ताज़े फूल खिले हुए हैं, तो पाँच छः फूल तोड़ लेना है, मीन्स ले लेना है। तो ये कई कलर में आता है, ये रेड वाला है, वाइट आता है, येलो आता है, पिंक आता है, बहुत सारे कलर आते हैं इसको। लेकिन ये रेड वाला बहुत ही बढ़िया अमेजिंग रिजल्ट देता है। तो फ्रेंड्स, हो सके तो रेड वाला ही लीजिएगा। तो यहाँ प्लेट में सारे फ्लावर्स को रख लिया है, पांच फूल मिला है मुझे। अब इसको तोड़ करके इसके सारे पेटल्स को रख लेना है और ग्रीन वाला जो इसका डंठल है उसको अलग कर देना है। फ्रेंड्स, हमेशा कोशिश कीजिएगा कि ताज़े फ्लावर्स का यूज़ करें। ये ग्रीन वाला जो है उसको हटा देना है। तो इसी तरह से सारे फूल के पेटल्स को इकट्ठा कर लेना है। तो यहाँ पे सारे फ्लावर्स को तोड़ करके इकट्ठा कर लिया है। अब उसी प्लांट के कुछ पत्तों को भी तोड़ लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, फूल के साथ साथ इसके पत्ते भी बड़े फायदेमंद होते हैं। तो सात आठ पत्तियों को भी तोड़ लिया है। अब एक कढ़ाई ले लेनी है, इसमें दो ग्लास पानी डाल देना है। फ्रेंड्स, ये मेरा अपना बनाया हुआ नुस्खा नहीं है, ये दादी नानी के ज़माने से बहुत पहले से चलता आ रहा है। पहले के लोगों के बाल कितने लंबे काले घने हुआ करते थे, क्योंकि वो घरेलू चीज़ों का यूज़ करते थे। अब इस पानी में एक चम्मच मेथी डाल दिया है। मेथी डालने के बाद एक चम्मच कलौंजी भी डाल देना है, जिसको मंगरेल भी कहते हैं। मेथी और कलौंजी दोनों बालों के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। बालों में शाइनिंग लाता है, काला लंबा घना करने में हेल्प करता है। अब जैसे ही पानी उबलने लगे, इसमें जो फूल तोड़ करके रखा था वो और पत्तियों को डाल देना है। पत्तियों को भी यहाँ पर तोड़ करके ही डालना है। तो पत्तियों को अच्छे से तोड़ देना है, उसको भी डाल देना है। अब इसको पाँच छः मिनट एकदम धीमी आंच पे उबालना है। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़रूरी है, तेज आंच पे बिल्कुल भी नहीं बॉयल करना है, धीमी आंच पर ही इसको उबालना है। धीमी आंच पे उबालने से इसके सारे पोषक तत्व पानी में चले जाते हैं और पानी बहुत ही फायदेमंद बन के तैयार होता है। देख रहे हैं ना, पानी का कलर चेंज हो रहा है, हल्का सा बैंगनी हो रहा है। दोस्तों, ये पानी बहुत ही फायदेमंद होता है, बालों से रिलेटेड जो भी समस्याएं हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। तो इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो लगभग छः सात मिनट हो चुका है, स्विच को ऑफ कर दिया, अब इसको ठंडा कर लेना है।
अब यहाँ पर दोस्तों मैंने एक एलोवेरा की पत्ती ली है, ताज़ी पत्ती है। इसके किनारे वाले कांटे को निकाल लेना है, तो दोनों साइड कांटा होता है उसको काट के हटा देना है। फ्रेंड्स, यहाँ अंदर का पल्प चाहिए तो अगर आपके पास एलोवेरा की फ्रेश पत्ती नहीं हो तो एलोवेरा का जो रेडीमेड जेल आता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि फ्रेश पत्ती का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो अब इसके ऊपर वाले छिलके को हटा देना है ताकि आसानी से इसके अंदर का पल्प निकल जाए। इसके बीच में चाकू से इसे कट लगा देना है, इससे बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ पे ढेर सारा एलोवेरा का पल्प ले लिया है मैंने, इसको मिक्सी के जार में रख देना है। तो यहाँ पे सारे एलोवेरा को मिक्सी के जार में रख दिया है। अब इसको ग्राइंड कर लेना है, एकदम बारीक, जितना बारीक पीस सके उतना पीस लेना है। और ये देखिए दोस्तों, एकदम बारीक पीस गया है। अब इसको साइड में रखते हैं, पानी को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पानी बिल्कुल ठंडा हो गया है, देख रहे हैं ना पानी का कलर कितना सुंदर सा आया है, बैंगनी कलर। सारे फूल पत्तियों का कलर इसमें आ गया है, बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। अब यहाँ पर एक बाउल में मैं इसको छान करके दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। डायरेक्ट ये काम आप मिक्सी के जार में भी कर सकते हैं जिसमें एलोवेरा पीस के रखा है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको पानी का कलर दिखाना चाहती हूँ, कितना गाढ़ा है, कैसा बना है, इसीलिए मैं इसमें छान रही हूँ। तो दबा दबा के एकदम अच्छे से छान लिया है और पूरा भर के एक बाउल पानी बनाया। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया है, ये पानी थोड़ा सा चिपचिपा होता है। अब इसको मिक्सी के जार में डाल देना है जिसमें एलोवेरा पीस के रखा है। डाल करके एक बार अच्छे से चला देना है ताकि सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। और ये देखिए दोस्तों, एकदम अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको आप बॉटल में भर के फ्रिज में रख दीजिए, पंद्रह दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। जब भी आपको बाल धोना हो इसको बालों में अच्छे से लगाइए, मसाज कर दीजिए, दो तीन घंटे ऐसे रहने दीजिए, उसके बाद बाल को धो लेना है। फ्रेंड्स, बालों में ये नई जान ला देता है ये लिक्विड। यकीन मानिए दोस्तों, बालों में एकदम नई सी चमक ला देता है, एकदम जान ला देता है बालों में, लंबे काले घने चमकदार बाल हो जाएँगे। तो इसको कम से कम हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना है, लगभग महीने में सात से आठ बार इस्तेमाल करना है। और इसको फ्रिज में रख के स्टोर कीजिए, जब लगाना हो एक घंटे पहले फ्रिज से निकाल दीजिए, शेक कर लेना अच्छे से, फिर बालों में लगा देना है। थोड़ा सा ये चिपचिपा होता है, बालों में अच्छे से लगा करके दो घंटे रहने दीजिए, फिर वॉश कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये बहुत बहुत यूज़फुल है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।